सो गाइस जैसा कि हमने एफिसोड फर्ष्ट में देखा कि फ्लेश ने मोडरन ब्रदर्स को खत्म कर दिया था और उस सीटी के लोगों की हिफाज़त करने लगा था फिर अब हमें दिखाया जाता है कि सीटी में एक बिल्डिंग में आग लगी होती है और वहां कुछ लोग फ को नहीं बचा सकते इससे तुम्हारी जान भी जा सकती है तो बेरी उसे कहता है कि हमने यहीं तो तेख या था कि मैं मेरी फाश्ट स्पीड से सभी की मदद करूंगा तो केडलीन उसे कहती है कि तुमने मुझे कहा था कि तुम उन सभी मेटा हुमन को ढूंडोगे जिस पर सुरजा का हसर हुआ था लेकिन हमें मार्डन के बाद एक भी मेटा हुमन नहीं मिला है तो बेरी केडलीन की बात नहीं सुनता और उसे कहता है कि यहां के लोहों को मदद की ज़रत है और हम मिलकर उन्हें बचा सकते हैं तो केडलीन घुसा होकर वाँ से चली जाती है इसको बेरी से कहता है कि क्या आस तुम्हारे साथ कुछ हुआ था क्योंकि मुझे तुम्हारे सूर से पता चला है कि तुम्हारी दड़कन कुछ सेकंड के लिए बढ़ गई थी तो बेरी उसे कहता है कि मुझे तो कुछ नहीं हुआ तबी बेरी को जोए का कौल आता है और उसे बता जहां जोए को पता चलता है कि चोर अपने साथ बहुत सारी बंदू के लेकर गया है वो जब CCTV की फुटेज चेक करते हैं तो देखते हैं कि वहां एक या आदमी था लेकिन जब बेरी वहां की चेकिंग करता है तो उसे पता चलता है कि वह एक नहीं बलकि छे लोग थे क्योंक से उसे चकर आने लगते हैं तब ही वहां आइरिस भी आ जाती है क्योंकि उणिवर्षिटी साईमन स्टेज को एक going देने वाली थी और आयरिस 173 का इंड़ लेना था क्योंकि वह एक канале होती है है कि मैं बूल गया फिरो दोनों स्वंक्षन में पहुंचते हैं जहां साइमें स्टेज को अवार्ड दिया जाता है साइमें स्टेज एक साइंटिस्ट होते है जो सेलूलर क्लोनिंग पर काम कर रहे थे और वह स्टेज साथ था इसलिए उसकुछ नहीं कर सकता था इक गाड उन चोरों को रोकने कोशिश करता है लेकिन उन चोर गाड पर गुली चला दे तब भी फूल स्पीट में दोड़कर उस गाड को बचा लेता है और उन चोरों को पकड़ने जाने लगता है लेगिन तभी चक्कर आने की व बाहर भागा था और वो बेवोश हो गया फिरो जोए और एडी के पास आते हैं क्योंकि वो वहाँ investigation कर रहे थे गार्डू ने बताता है क्यों गुंडे मुझे गोलियों से मानने वाले थे लेकिन तभी में अचानक बाहर था तो जोए उसे समझ जाते हैं कि बेरी ने उसे बचाया है वो बेरी को पने साथ लेकर जाते हैं बेरी जोए को कहता है कि यह वही लोग थे जिनोंने आज सुबे गंशोप में चोरी की थी जोए उसे कहते हैं कि तुम्हें उन चोरों के पीछे नहीं बागना चाहिए था क्योंकि बुरे लोगों को पकड़ना तुम्हारा काम नहीं है बलकि मेरा है इसलिए तुम उसे वादा करो कि अब तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे तो बेरी उनसे वादा करता है फिर बेरी जब इस्टारले में जाता है तो केदलिन बेरी पर बहुत गुसा होती है कि तुमने हमसे कुछ क्यों नहीं कहा कि तुम ब्योश हो रहे हो क्योंकि इसे बेरी को हार्ट अटेक भी आ सकता था फिर हो सबी बेरी के टेश्यी तैयारी करते हैं ताकि वो चेक कर सके कि बेरी को चकर क्यों आ रहे हैं सिसको ने बेरी के लिए एक खास तरह की ट्रेट मिल बनाई थी जो बहुत ही फाश थी बेरी उस ट्रेट मिल पर फुली स्पीड में दोरने लगता है फिरो सभी बेरी के हेल्थ के बारे में चेक करते हैं तो उने बता चलता है कि बेरी कग लुकोस लेवल कम है इससे उन समझ आते हैं कि बेरी गलुकोस की कमी की वज़े से बेरी बेओश हो रहा है वो बेरी को रुकने ओ गएते हैं जिससे बेरी पीछे टकरा जाता है वहीं डीटेक्टिव जब लेप में पहुँछते हैं बनाता है और उसे कहता है कि तुम्हें ग्लुकोस की 40 बहुत ले चड़ानी होगी क्योंकि तुम्हें ग्लुकोस की बहुत कमी है तब ही वहाँ जोए भी आ जाते हैं हेरी सन उन्हें कहते हैं कि बेरी हमारे साथ काम कर रहा है और हम उसकी मदद कर रहे हैं तो जोए उसे कहते ह अगर तुम सच में बेरी की मदद करना चाहते हो तो तुम बेरी को रोकते क्योंकि गुंडों को पकड़ना या लोगों को बचाना इसका काम नहीं है जोय ऐसा इसलिए कहर रहे होते हैं क्योंकि वो बेरी को अपने बेटे की तरह मानते थे और उन्होंने बेरी के डेट के जेल जाने के बाद से उसे पाला था इसलिए वो नहीं चाहते थे कि बेरी की किसी को बचाने में जान चली जाए तो बेरी जोय को कहता है कि आपको वो आद्मी याद है जो मोसम को कंट्रोल कर रहा था एसे आद्मी को आप और आपकी पुलिस नहीं रोक सकती और उस राच जो धमा का हुआ था उससे साबित होता है कि उसके जेसे बहुत से लोग होंगे तो जोय उससे कहते है कि तुम मेरे बेटे हो और तुम्हें क्या लगता है कि अगर तुम्हें कुछ नहीं होगा तो बेरी जोए को कहता है कि मैं कोई बच्चा नहीं हूँ और आप मेरे पापा नहीं है क्योंकि मेरे पापा जेल में है और उन पर गलत इलजाम लगाया गया था इसलिए अगर मैं अपने डेट को मिलना आया होता है क्yopi हो कुछ भी करके Simon Steak को मारना चाता था और हो चोर और कोई नहीं बलकि Denton Black होता है जो कि एक Scientist था और हो पहले Simon Steak के साथ एक Cloning पर काम कर रहा था लेगिन Simon Steak ने उसकी खौद चुरा ली जिसकी वज़ें से ही वो अब साइमन इस्टेक को मारना चाहता है वो जावा से साइमन की सारी जानकारी मांगता है लेकिन जावा उसे कोई भी इंफर्मेशन देने से मना कर देता है और उसे एक जोड़दार मुक्का मारता है क्योंकि उसे लगता है क्यों अकेला है तबी बलेक हुज से अपने बहुत सारे क्लोन बना लेता है इससे हमें बता चलता है कि वो भी एक मेटा हुमन होता है वो अपने सारे क्लोन से जावा पर अटेकर देता है और उसे मार देता है वहाई फिर अगले दिना में जोय को दिखाया जाता है जो बेरी के पास आते हैं और उसे बताते हैं कि कलरा साइमन के सिक्योर्टी हेट का मर्डर हो गया है फिर उसे कुछ सबुत दे कर कहते हैं कि वो सकता है कि ये सबुत अत्यारे के ही हो ये कहकर वो इस्टेक से पूसाच करने के लिए चले जाते हैं तब ही वहाँ आईरीस भी आ जाती है वो उसे कहती है कि तुम परेशान क्यों हो और तुम मुझसे क्या चुपा रहे हो लेकिन बेरी उसे कुछ नहीं बताता और उसे पता चलता है कि कलरा जिसने जावा का मर्डर किया था उसके इसकिन सेल्स बहुत अलग है जो खुद की बोड़ी को बहुत सारे क्लोन में बदल सकता है वहीं हमें दिखाया जाता है कि जोए और एडी मिश्टे के पास जाते हैं और उ कलोन के साथ आ जाता है और उन तीनों पर फाइरिंग करने लगता है एडी स्टेक को लेकर वहाँ से चला जाता है ताई कि उनकी जान बचा सके तभी जोए देखते हैं कि बलेक एक मेटा हुमन है जो खुद के कलोन बना सकता है ये देखकरों काभी परिशान हो जाते है बल मारे हवाले नहीं करूंगा तो फ्लेश बलेक को मारने लगता है लेकिन फ्लेश अपने बहुत सारे कलोन बना लेता है और बेरी पर अटेक कर देता है बेरी उन सभी के सामने बहुत कमजोर पर जाता है बलेक बेरी को शूट करने लगता है लेकिन बेरी अपनी फूल स्पी में आ गया होगा जिससे ही वो मेटा हुमन बन गया है बेरी को कुछ समझ नहीं आता है उसे लगता है कि वो ब्लेक को नहीं रोक सकता इसलिए वो सभी को कहता है कि जो है सही के रहे थे कि मैंने खुद को जादा ही समझ लिया था क्योंकि मैं एक इंसान से सही से लड़ नहीं कर रहा था मैं तो सिफ गलती कर रहा था यह कहकर वहां से निकल जाता है वह बहुत उदास होता है वाईयां में दिखाया जाता है कि एरिसन जोए से मिलना आते हैं है एरिसन जोए को कहते हैं किसी भाव में सेंडल सीटी को मुसीवत से बचा सकते हैं तो जोए उन्हें कहते है सी बेरी को बचाना चाहता हूं लेकिन आपने तो उसे हिरो बनाने के चकर में मुसीवत में डाल दिया है तो हेरिस नंने कहते है कि एसा कुछ नहीं है क्योंकि उसने अब ये काम छोड दिया है इससे जो बहुत हेरान होते हैं, हेरी सन उन्हें कहते हैं कि मुझे पुरा विश्वाश है कि वो वापस जरूर आएगा, लेकिन वो बार बार अपने दुश्मन से हार जाएगा, क्योंकि उसे खुद पर बरोसा नहीं है, इसलिए जब तक आप उस पर बरोसा नहीं करोगे, वो खुद में सभी लोगों को बचा रहा है, तभी बेरी को केट दिन का कॉल आता है, और उसे फोरन इस्टाले बुलाती है, बेरी बहुत स्पीड में इस्टाले पहुंसता है, जहां वो डेंटन ब्लेक को देखकर काफी गबरा जाता है, तो केट दिन उसे बताती है, कि असलिए डें दिमाग स्केन किया था, तो हमें उसे पता चला कि इन क्लोन का दिमाग रिसीवर की तरह काम करता है, तो केटलिन बेरी को कहती है, कि इसका मतलब यह है, कि अगर असलिए बलेक को पकड़ लिया जाए, तो यह सारे कलोन बंद हो जाएंगे, तो बेरी उसे पुछता है, कि मै यह असलिए बलेक होगा, फिर इसको बेरी को एक प्रोटीन बार देता है, ताकि बेरी की तागत बरकरार रहे, तभी अचानक बलेक का कलोन एक्टियट हो जाता है, मगर तभी जोए वहाँ आकर उसे शूट कर देते हैं, बेरी एरिसन से पूछता है कि कलोन एक्टियट कैस आना चाहिए, तो जोए उसे कहते हैं कि पुलीस भी उसे नहीं रोक सकती, क्योंकि वह अब मार्डन जैसा बन गया है, इसलिए सिव तूमी उसे रोक सकते हो, बेरी को इससे काफी कॉम्बिटेंस आ जाता है, वो अपना सूट पेहन कर स्टेक इंडस्टिस की तरब निकल ज आता है, वहीं बेरी के स्टेक इंडस्टिस पहुँचकर वहां के सारे गार्ड को मार देता है, और फिरो साइमन को भी मारने लगता है, लेकिन तभी फ्लेश वहां पहुँचकर साइमन को बचा लेता है, और उने एक सुरक्षी जगह छोड़ देता है, बेरी के बहुत सार एक बहुत ही खतरनाक बिमारी थी, कहीं सालों तक उसका इलाज चला, लेकिन कुछ नहीं हो पाया, इसलिए मैंने उसके लिए क्लोनिंग से एक नया हाट बनाने का डिसाइड किया, मैं काम्याबी के बहुत करीब था, लेकिन उससे पहले ही साइमन ने मेरी खोद चुरा ली, ताकि उससे नाम और शौरत मिले, लेकिन इससे मेरी वाइफ की डेत हो गई, फिर बलेक उससे में अपने बहुत सारे क्लोन मनाकर फ्लेश पर अटेक करने लगता है, वो फ्लेश को बहुत मारता है, फ्लेश उनस सभी से बचकर वहाँ से निकलता है, तो के दिन उससे बतात करके उन सबी में से असली ब्लेक को डूरने लगता है तब भी उसे असली ब्लेक नजरा जाता है क्योंकि उसे ठकावट की वज़े से पसीना आ रहा था बेरी उसे लकाऊट से नीचे गिंड corre लेता है लेकिन ब्लेक अब जीना नहीं चाहता था इसलिए वो खुद ही अपना हाथ छोड़ देता है जिससे उसकी डेट हो जाती है फिर हमें दिखाया जाता है कि जोए बेरी से मिलना आते हैं वो उसे कहते हैं कि तुम गलत हो कि तुम लोगों को इसलिए बचा रहे हो क्योंकि तुम अपने डेट को बचा नहीं पाए लेकिन हम दोनों मिलकर उन्हें बचा सकते हैं और हम ये पता लगा कर रहेंगे कि वो कौन था जिसने तुम्हारी मॉम का कतल किया और हम तुम्हारे बापा को जेल से बहां निकलाएंगे बेरी इससे काफी खुश होता है वो जो एसे कहता है कि आप मेरे पापा से कई बढ़कर है क्योंकि आपने मेरा बच्पन से खयाल रखा है इससे हो दोनों काफी एमोशनल हो जाते हैं वो साथ में पीजा खाते हैं इससे के साथ एपिसोड से कर यही पर एंड हो जाता है फिर हमें हैरिसन का मिश्टी सीन दिखाया जाता है जहां हैरिसन साइमन से मिलने जाते हैं जहां साइमन हैरिसन को कहता है कि वो लाल मास्क वाला इंसान बहुत कमाल का था इसलिए अगर वो किसी तरीके से हमारे हाथ लग जाएं तो हम पुरी दुनिया को बदल सकते हैं लेकिन तभी हरिसन वीलचेयर पर खड़े हो जाते हैं और वो एक चाकू को साइमन के सीने में गुसा कर कहते हैं कि फलेश का जीना मेरे लिए बहुत जरूरी है यह कहकर हो साइमन को मार देते हैं और यही पर यह एपिसोड फाइनली एंड हो जाता है और गाइस अगर आप इसका नेश्ट एपिसोड जल्दी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक और चैनल को सबिस्काइब करने के लिए आपका तहरे दिल से शुकरिया थेंक्स वरोचिंग